दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक हिमांशु और आप देख रहे हैं Teaching Wallah। दोस्तों अगर आपने bihar shikshak bharti के फेज वन का एग्जाम दिया था प्राइमरी में और जो बीएड और जो डीएलएड का मामला है उसमें लगातार यहां पर अपडेट्स आ रहे हैं और जो मामला कोर्ट में गया था वहां से भी बहुत विभिन्न प्रकार के अपडेट आ रहे हैं, साथ ही जो अगली शिक्षक भर्ती आने वाली है उसको लेकर भी आ रहे हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि कल यहाँ पर जो है सुप्रीम कोर्ट में फिर से सुनवाई थी और उसके बाद दिन भर लगातार चीजें चलती रही और कोई भी निष्कर्ष यहाँ पर जो है नहीं निकला था, उसी पर अपडेट्स आ रहे थे। तो फाइनल जो है यहाँ पर अगर आप देखिएगा तो लेटेस्ट अपडेट क्या आया है कि बीपीएससी की ओर से प्राथमिक शिक्षक के करीबन उन्यासी हजार पदों पर जो बहाली प्रक्रिया में बीएड अभ्यर्थी का रिजल्ट जारी करने की मांग को लेकर जो दायर रीट याचिका थी उसकी सुनवाई शुक्रवार को जस्टिस ए बोपन एवं सुंदरेश की खंडपीठ में हुई थी। और याचिकाकर्ता बिहार प्रारंभिक युवा शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष दीपांकर गौरव भूमिको पाल की तरफ से वरिष्ठ अधिवक्ता प्रशांत भूषण, वर्धमान कौशिक, निशा तिवारी ने कोर्ट को बताया कि छत्तीसगढ़ के इसी तरह के मामले में कोर्ट ने बहाली की प्रक्रिया को आगे बढ़ाने के लिए हरी झंडी दी थी। तो ये जो है छत्तीसगढ़ में जो रिसेंटली मौका मिला था बीएड कैंडिडेट को, जहां पर कि ऑल एग्जाम प्रोसेस हो गया था, तो उनको हरी झंडी मिली थी। लेकिन इस दलील पर जस्टिस बोपन एवं सुंदरेश की खंडपीठ ने इस मामले को मुख्य न्यायाधीश जो है डी वाई चंद्रचूड़ के पास भेज दिया है। अब इसकी जो अगली सुनवाई है बीस अक्टूबर को होगी। तो जो bihar shikshak bharti का इस बीच में रिजल्ट भी आना है, जिसमें कि पहले ग्यारह बारह का, नौ दस का, फिर आ, जो वन टू फाइव का रिजल्ट भी आएगा और लगातार अलग अलग नोटिस आ रही है। आप देख रहे होंगे कि जो भर्ती होगी उसके बाद जो नियुक्ति का प्रोसेस है उसके लिए भी लगभग हर डिस्ट्रिक्ट में तैयारियां हो गई है और इस बीच में ये मामला अभी भी कोर्ट में है। तो ऐसा संभव है कि पहले ग्यारह बारह और नौ दस के हो जाएंगे और इस बीच में ये प्रोसेस जब तक कंप्लीट होता है तो उस प्रोसेस के साथ ही फिर वन टू फाइव को लिया जाएगा। तो क्या डिस्कस निकलता है, अब अगली जो तारीख है वो बीस अक्टूबर को दी गई है। और दोस्तों यहां पर देख लीजिए, रिजल्ट के बाद भेजी जाएगी अधियाचना। अब यहां पर क्या कहा जा रहा है कि शिक्षक नियुक्ति परीक्षा का रिजल्ट जो है वो पंद्रह अक्टूबर के आसपास आने वाला है। अब यहां पर देखिए रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन अगली सुनवाई कब है उसकी, बीस अक्टूबर को। तो रिजल्ट किस बेसिस पे आएगा वो भी अभी क्लियर नहीं है। तो शिक्षक नियुक्ति का जो रिजल्ट है पंद्रह अक्टूबर के पास आसपास आने वाला है। विभागीय सूत्रों का कहना है कि दूसरे फेज की करीब करीब सैंतीस हजार से अधिक पद सृजित किए गए हैं। रिजल्ट जारी होने के बाद जो सीटें रिक्त रहेगी उन्हें भी सृजित करके जोड़ के जो है भेजा जाएगा। तो अब यहां पर यह, ये चीज क्लियर हो गया कि जो आपकी अगली भर्ती आएगी तो वो इस रिजल्ट के बाद ही निकलेगी और उसमें वो सारे पद भी सृजित मतलब ऐड हो जाएंगे जो कि यहां पर खाली रह जाएंगे, ठीक है, उन्हें भी सृजित पदों के साथ जोड़ दिया जाएगा। रिक्तियां उनहत्तर हजार से कहीं अधिक भी हो सकती है, क्योंकि अभी तो उनहत्तर हजार कुछ है ना, टोटल सत्तर हजार के लगभग। तो विभागीय सूत्र बताते हैं कि अधियाचना अगले हफ्ते तक बीपीएससी को भेजी जाएगी। तो ये जो यहां पर आप देखिएगा दूसरे फेज के करीबन जो ये सैंतीस हजार सृजित किए गए हैं और जो रिजल्ट जारी होने के बाद जो रिक्त होंगे उसके उसको जोड़ दिया जाएगा। तो ये कहीं ना कहीं फॉलोड बाय है कि जैसे ही फेज वन का रिजल्ट निकलेगा उसके बाद वहां पर जो है फाइनल भेजा जाएगा। तो ये लिंक्ड है और इसलिए ये चीज था कि आखिरकार अगर अगर रिजल्ट से पहले यदि अधियाचना आ जाती है तो फिर तो ये कैसे ऐड होगा, तो कहीं ना कहीं वो रिजल्ट निकलने के बाद ही वो अधियाचना आएगी और उसके बाद वो ऐड होगा। तो अब देखते हैं कि आगे इसमें किस प्रकार से पदों की संख्या बढ़ती है और जो पुराना वाला हमारा रिजल्ट है वो किस प्रकार से होता है, क्योंकि अभी मामला कोर्ट में है और पंद्रह को रिजल्ट आने की बात यहाँ पर बताई जा रही है। ऐसे आप देखिएगा अलग अलग न्यूज में तो कहीं चौदह से सोलह के बीच में, कहीं अठारह को, कहीं पंद्रह को, ये अलग अलग है। तो मान के चलना है कि अगले, और रिसेंटली बीपीएससी के चेयरमैन सर का ट्वीट भी आया था कि हमें बहुत सारे मेरिट लिस्ट बनाने हैं तो थोड़ी देरी भी हो सकती है, तो वो दो चार पांच दिन आगे पीछे हम लोग लेकर चल सकते हैं। बाकी देखना अब ये होगा कि फाइनल रिजल्ट किस बेसिस पर आता है और अगली अधियाचना में कितनी सीटें वगैरह रहती है। तो ये कहीं ना कहीं एक बदलाव संभव है कि सीटें बढ़ सकती। तो देखते दोस्तों आगे के अपडेट के लिए बने रहिए और आप में से जो भी लोग तैयारी कर रहे हैं आप लोग बिल्कुल हमारे साथ Teaching Wallah यूट्यूब चैनल पर तैयारी कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आप लोग यहाँ पर तैयारी करना चाहते हैं अच्छे तरीके से तो bihar shikshak bharti के फेज टू के लिए हम लोगों ने Niyukti 2.0 बैचेज लॉन्च किया है, सिक्स टू एट के लिए, नाइन टेन के लिए और इलेवन ट्वेल्व के लिए, अलग अलग सब्जेक्ट के लिए। तो आप लोग उसमें बिल्कुल तैयारी कर सकते हैं। हर सब्जेक्ट में आपका जनरल स्टडीज का बैच है या सीट सिक्स टू एट के लिए अलग अलग बैचेज है या नाइन टेन और इलेवन ट्वेल्व के लिए आपके सब्जेक्ट वाइज बैचेज हैं, तो वो कंप्लीट बैचेज हैं। तो आपके सब्जेक्ट के साथ जो जनरल पेपर है और साथ ही साथ जो लैंग्वेज पेपर है, तो कंप्लीट बैचेज हैं, आप लोग देख सकते हैं। और आप लोग चाहें तो pw का महापैक या बीपीएससी का महापैक ले सकते हैं, जिससे कि आपको सब्सक्रिप्शन में और भी ज्यादा बेनिफिट होगा, मतलब मल्टीपल आप एक्सेस आराम से कर पाएंगे। तो आप लोगों को आपके भविष्य की अग्रिम शुभकामनाएं और आगे के अपडेट के लिए आप बने रहिए। See you in the next video, bye bye, जय हिंद।